नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल GYAN LO में। आज हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज 1.1 क्लास नाइन्थ मैथ कर रहे हैं एनसीईआरटी सॉल्यूशन। तो पहला क्वेश्चन है हमारे पास, is zero a rational number? क्या ज़ीरो जो है रेशनल नंबर है? Can you write it in the form P by Q where P and Q are integer, जहाँ पी और क्यू इंटीजर हो और जो क्यू हो नॉट इक्वल टू ज़ीरो हो। अब देखिए रेशनल नंबर होता क्या है, जिसको हम डिवाइड के अंदर लिखते हैं, जिसको हम रेशो के अंदर लिखते हैं एक तरह से अगर हम कहें, जैसे मान लीजिए नाइन बाई फाइव आप लिख दें या फाइव बाई नाइन लिख दें, कुछ भी लिख दें, वन बाई टू लिख दें, ये रेशनल नंबर है, रेशो के अंदर है। इसके अंदर एक कंडीशन क्या है कि Q not equal to zero होना चाहिए, यानी कि ये यहाँ पर ये पी है और नीचे ये क्यू है, ये कहता है कि क्यू हमारा ज़ीरो नहीं होना चाहिए, बस ये कंडीशन है। और पी और क्यू इंटीजर हमारे हो सकते हैं। अब इंटीजर कौन से होते हैं? इंटीजर जैसे ज़ीरो से इस तरफ चलें वन टू थ्री, इसी तरह से माइनस में भी ये होते हैं। इंटीजर होते हैं जो प्लस में भी होते हैं, पॉजिटिव नंबर भी और नेगेटिव नंबर भी, लेकिन विदाउट डेसिमल या विदाउट फ्रैक्शन की बात करें तो वो इंटीजर हो सकते हैं ये। अब यहाँ पर देखिए इसने पूछा कि ज़ीरो क्या रेशनल नंबर है, तो यहाँ पर क्यू के लिए कंडीशन है कि वो ज़ीरो नहीं हो सकता, लेकिन पी के लिए तो कोई कंडीशन नहीं, तो आप ऐसा तो लिख सकते हैं, ज़ीरो बाई फाइव लिख सकते हैं, ज़ीरो बाई थ्री लिख सकते हैं, ज़ीरो बाई नाइन लिख सकते हैं, यानी कि ज़ीरो जो है एक रेशनल नंबर है। ये क्यू जो है वो ज़ीरो नहीं हो सकता, लेकिन पी के लिए ऐसी कोई कंडीशन नहीं है। तो अकॉर्डिंग टू इस कंडीशन के अंदर अगर हम देखें तो ज़ीरो जो है रेशनल नंबर हो सकता है, पी को हम ज़ीरो रख सकते हैं। नेक्स्ट जो है हमारे पास, find six rational number between three and four. Three and four, अब देखिए तीन और चार, इनके बीच में हमें छः रेशनल नंबर फाइंड आउट करने हैं, जैसे कि ये रे-, रेशो वाले नंबर जो होते हैं। तो ये किस तरह से करेंगे, तीन और चार के बीच में तो कुछ भी नहीं आता, तो ऐसा नहीं है, इसके अंदर बहुत सारे रेशनल नंबर आ सकते हैं, ढेरों रेशनल नंबर आ सकते हैं। वो कैसे, मान लीजिए आप जो है थ्री को सेवन से मल्टीप्लाई कर दीजिए और सेवन से ही डिवाइड कर दीजिए। इसी तरह से फोर को भी सेवन से मल्टीप्लाई कर दीजिए और सेवन से ही डिवाइड कर दीजिए। अब ये कितना आ गया, ट्वेंटी वन बाई सेवन। इसी तरह से यहाँ पर ये क्या आ गया, ट्वेंटी एट बाई सेवन आ गया। अब इनके बीच के अगर हम नंबर देखें, इनके बीच के नंबर, जैसे कि यहाँ पर ट्वेंटी टू बाई सेवन, यहाँ ट्वेंटी थ्री बाई सेवन, यहाँ ट्वेंटी फोर बाई सेवन, यहाँ ट्वेंटी फाइव बाई सेवन, यहाँ ट्वेंटी सिक्स बाई सेवन, यहाँ ट्वेंटी सेवन बाई सेवन, इस तरह से। अब देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, छः नंबर तो इसी के बीच में आ गए। इसी तरह से आप तीन को आठ से भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं, नौ से भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो बहुत सारे रेशनल नंबर जो हैं इनके बीच में आप ले सकते हैं। अब इसका मतलब तो तीन ही है, इसका मतलब चार ही है, लेकिन हम रेशनल नंबर इस तरह से इसके अंदर बना सकते हैं।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। Find five rational number between three by five and four by five. तो ये भी हम इसी तरह से करेंगे जो थर्ड क्वेश्चन है हमारा। तो हमें क्या दिया गया है? थ्री बाई फाइव और फोर बाई फाइव दिया गया है। थ्री बाई फाइव और फोर बाई फाइव। अब हम क्या करते हैं, थ्री बाई फाइव को मान लीजिए, अब हमें कितने नंबर चाहिए इसके बीच में? हमें चाहिए फाइव रेशनल नंबर, पाँच नंबर इनके बीच में चाहिए। अब हम क्या करते हैं, तीन को अगर हम पाँच से मल्टीप्लाई कर दें और नीचे ही, नीचे भी हमें डिवाइड करना पड़ेगा, यानी कि फाइव इंटू फाइव हो जाएगा। ये क्या हो गया हमारे पास, पंद्रह बटे पच्चीस हो गया। इसी तरह से जो फोर बाई फाइव है इसको भी हम पाँच से मल्टीप्लाई कर दें, पाँच से डिवाइड कर दें, तो ये क्या हो गया, ट्वेंटी बाई ट्वेंटी फाइव हो गया। अब पंद्रह से बीस के बीच में पंद्रह बाई ट्वेंटी फाइव, फिर सिक्सटीन बाई ट्वेंटी फाइव, फिर सेवनटीन बाई ट्वेंटी फाइव, फिर एटीन बाई ट्वेंटी फाइव, फिर नाइनटीन बाई ट्वेंटी फाइव, फिर ट्वेंटी बाई ट्वेंटी फाइव, यानी कि यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक। अब ये कितने नंबर मिले हमें, one two three four number मिले। तो अब हम इसको छः से करके देख लेते हैं। अगर आप छः से इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, यानी कि अट्ठारह बटे तीस आ जाएगा। इसी तरह से यहाँ चौबीस बटे तीस आ जाएगा। अब अट्ठारह से चौबीस के बीच में उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस वहाँ तक आएंगे, यानी कि पाँच नंबर आपको मिल जाएंगे। जैसे हमने यहाँ पर देखा, यहाँ चार नंबर थे, इसी तरह से इसके बीच में देखेंगे तो आपको पाँच नंबर मिल जाएंगे। तो इस तरह से निकालने हैं बस रेशनल नंबर जो होंगे हमारे, आप आसानी से निकाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं जो फोर्थ क्वेश्चन है। इसके अंदर हमें क्या दिया गया है, state whether the following statements are true और फॉल्स। ये स्टेटमेंट हमें बतानी है ट्रू है या फॉल्स है, और रीजन भी देना है आंसर का। पहला, every natural number is a whole number. क्या जो हर एक नेचुरल नंबर है वो होल नंबर होता है? तो बिल्कुल ये ट्रू होता है। क्यों? क्योंकि होल नंबर क्या होते हैं, वो जीरो से इन्फिनिटी तक स्टार्ट, जीरो से स्टार्ट होते हैं और इन्फिनिटी तक चलते हैं इस तरह से। नेचुरल नंबर क्या होते हैं, उनके अंदर ज़ीरो नहीं होता, लेकिन वो वन टू थ्री इस तरह से इन्फिनिटी तक चलते हैं। यानी कि हर एक नेचुरल नंबर जो है वो होल नंबर ही है हमारा, क्योंकि होल नंबर में तो ज़ीरो भी है लेकिन इसमें ज़ीरो नहीं है, तो सारे नेचुरल नंबर होल नंबर के अंदर आते ही हैं, तो ये ट्रू है। Every integer is a whole number. क्या इंटीजर होल नंबर है? तो यहाँ पर ये फॉल्स हो जाता है, क्योंकि इंटीजर हमारे माइनस में भी होते हैं, होल नंबर हमारा ज़ीरो से स्टार्ट होता है, तो इसलिए यहाँ पर ये फॉल्स हो जाता है। Third, every rational number is a whole number, तो ये भी फॉल्स हो जाता है, क्योंकि जो रेशनल नंबर हैं वो हर एक होल नंबर नहीं हो सकता, क्योंकि होल नंबर हमारे विदाउट फ्रैक्शन, विदाउट डेसिमल होते हैं, लेकिन रेशनल नंबर में इस तरह की कोई कंडीशन नहीं है। तो रेशनल नंबर जो है हमारा वो whole number, every rational number नहीं हो सकता, तो इस तरह से यहाँ पे ये फॉल्स हो जाती है। तो इस तरह से आप इस एक्सरसाइज को सॉल्व करेंगे, जो कि हमारी नाइन पॉइंट, अगर हम बात करें नाइन्थ मैथ की वन पॉइंट वन एक्सरसाइज है। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।